अभी सब जो लोग आए हैं ये यहीं रहेंगे 23 तारीख तक, 23 तारीख के बाद सब चले जाएंगे। लेकिन हम जो शब्द का प्रयोग करते हैं भाषणों में, अपनी बातों में, वो बड़ा महत्वपूर्ण होता है। आप बात करो ना किसान की, खेत की, बीज की, बिजली की, पानी की, रोज़गार की, निवेश की, उद्योग की, सड़क की, स्कूल की, कौन मना कर रहा है? वो तो बात करनी नहीं है। ये सारा डिस्कशन शिफ्ट कर लेते हैं ऐसे मुद्दों पर जो विवादित हैं या भावनात्मक हैं या धार्मिक चीज़ों से जुड़े हुए हैं। हम चाहते हैं कि राजनीति हो, डेवलपमेंट की राजनीति हो, भविष्य की सुरक्षा बच्चों की हो, नौजवानों की हो, उस पर डिबेट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि 10 साल की जो रिपोर्ट कार्ड है वो बहुत अच्छी है नहीं, लोग जवाब मांग रहे हैं, इसलिए इस प्रकार के मुद्दों को उठाया जाता है।
गहलोत साहब को पत्रकारों ने पूछा, दिल्ली में घेरा, पूछा राजस्थान में बलात्कार ज्यादा क्यों हो रहे हैं साहब अब? तो उन्होंने कहा कि साहब राजस्थान में बलात्कार ज्यादा इसलिए होते हैं क्योंकि हम मुकदमे ज्यादा दर्ज करने लग गए। थानेदार साहब उबा है, बिना कोई बलात्कार में मुकदमा दर्ज कर सकोगे क्या?
Next9 news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबरारुल हक रहमानी। मेरे खास प्रोग्राम मुद्दा आज का में रुख करेंगे राजस्थान का। दरअसल राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले जो कांग्रेस पार्टी में दो नेताओं के बीच जो स्थिति पैदा हुई थी, दरअसल उस पर विपक्ष यानी कि भाजपा ने जोरदार तरीके से यहाँ पर आवाज़ें उठानी शुरू कर दी थी और अब तक अगर देखा जाए तो ठीक वही सिलसिला जो है यहाँ पर देखने को मिल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी राजस्थान का जब दौरा होता है तो वो इस पूरे मुद्दे को लेकर के साफ तौर पर जो है यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को कसूरवार ठहराते नजर आते हैं और जनता को ठगा हुआ बताते हैं कांग्रेस के द्वारा। दरअसल sachin pilot और ashok gehlot के बीच जो खींचतान की स्थिति रही थी, उससे कांग्रेस पार्टी का राजनीतिक रूप से बड़ा नुकसान हुआ और दरअसल इसी बात को लेकर के साफ तौर पर जो यहाँ पर स्थिति बनती नजर ये आई कि अब कांग्रेस पार्टी इस पूरे मुद्दे को लेकर के अपने उस फैसले को लेने पर सोच रही है। वो विचार कर रही है कि क्या अब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ उस मजबूत तरीके से जनता के बीच जाकर जनता को अपने पक्ष में बनाया जा सकता है, क्योंकि इस वक्त कांग्रेस पार्टी पर भी कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं। जनता जो है वो ये समझना चाह रही है कि आखिरकार जो sachin pilot ने इतना वावेला मचाया था उसका क्या हुआ, क्या वो अब खत्म हो गया या फिर चुनाव को देखते हुए इस मामले पर पर्दापोशी कर दी गई है और इस पर अभी कोई बात नहीं कर रहा है। और जैसे ही नतीजे आएंगे उसके बाद फिर से ये मुद्दा उसी ढंग से उभरता हुआ नजर आएगा, जिसकी हमें पूरी तरीके से यहाँ पर जो है संभावनाएं नजर आती हैं। अब आइए हम बात ये कर लेते हैं कि आखिरकार sachin pilot की खामोशी के पीछे की वजह क्या है। sachin pilot जो हैं इस समय किस ढंग से जो है आने वाले जो है दिनों में कांग्रेस पार्टी पर एक दबाव बना सकते हैं। क्या वो भाजपा के खिलाफ उस मजबूती के साथ लड़ते नजर आएंगे या फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ वो कांग्रेस हाईकमान से भी लड़ेंगे? आइए इस पूरे मुद्दे से जुड़ा हुआ एक आपको बयान सुनवाते हैं sachin pilot का, जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ।
और अब इलेक्शन पर लोग ये देखते हैं कि आप कौन डिलीवर करेगा, किसकी बात में क्रेडिबिलिटी है। उस लिहाज से कांग्रेस पार्टी बहुत बेहतर है और BJP का जो प्रदेश का भी नेतृत्व है वो बड़ा खंडित है, वो बड़ा खिंचा हुआ है और पब्लिक समझ जाती है इस बात को कि एकजुटता नहीं है, ये निर्भर कर रहे हैं बाहर के नेताओं पर प्रचार करने का, उसका बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा नहीं BJP को।
sachin pilot भविष्य वाणी करने लगे हैं आजकल कि मंदिर मस्जिद भारत पाकिस्तान की बात करते थे। हेमंत विश्वा का आज बयान आता है कि यहाँ जो है कांग्रेस जो है उनके औरंगजेब और बाबर को भगाना है।
अभी सब जो लोग आए हैं ये यहीं रहेंगे 23 तारीख तक, 23 तारीख के बाद सब चले जाएंगे। लेकिन हम जो शब्द का प्रयोग करते हैं भाषणों में, अपनी बातों में, वो बड़ा महत्वपूर्ण होता है। आप बात करो ना किसान की, खेत की, बीज की, बिजली की, पानी की, रोज़गार की, निवेश की, उद्योग की, सड़क की, स्कूल की, कौन मना कर रहा है? वो तो बात करनी नहीं है। ये सारा डिस्कशन शिफ्ट कर लेते हैं ऐसे मुद्दों पर जो विवादित हैं या भावनात्मक हैं या धार्मिक चीज़ों से जुड़े हुए हैं। हम चाहते हैं कि राजनीति हो, डेवलपमेंट की राजनीति हो, भविष्य की सुरक्षा बच्चों की हो, नौजवानों की हो, उस पर डिबेट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि 10 साल की जो रिपोर्ट कार्ड है वो बहुत अच्छी है नहीं, लोग जवाब मांग रहे हैं, इसलिए इस प्रकार के मुद्दों को उठाया जाता है।
आपके प्रतिद्वंदी अजीत मेहता कहते हैं कि यह चुनाव जो है राष्ट्रीय नेता और टोंक के बेटा के बीच में।
देखिए, चुनाव तो हर बार ही होता है, हर बार उम्मीदवार BJP भी देती है, कांग्रेस भी देती है, और मैं तो इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो भी सवाल पूछे जा रहे हैं उसका जवाब 25 तारीख को जनता देगी, बनस्पत मैं दूँ। पब्लिक जनता जनार्दन है, उसका निर्णय अंतिम होता है। 25 तारीख को जो निर्णय होगा वो सबको सुनाई पड़ जाएगा।
पायलट साहब बार बार जो है लगातार सुबह से शाम तक आप प्रचार कर रहे हैं, धुआंधार प्रचार कर रहे हैं, पूरे राजस्थान नहीं पूरे प्रदेश भर में। कंधे को बार बार पकड़ते हैं, तकलीफ कैसे?
कुछ नहीं, थोड़ा बहुत दर्द है बस, सब ठीक है। आपकी दुआएं मेरे साथ।
तो आपने सुना दर्शकों, sachin pilot साफ तौर पर अपने इस आक्रामक अंदाज में ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, ये समझा रहे हैं कि आखिरकार इस वक्त भारतीय जनता पार्टी जिस जो बारे में फिराक में लगी हुई है कि कांग्रेस पार्टी और भारतीय जनता पार्टी अगर आपस में लड़ते नजर आएंगे तो जाहिर सी बात है कि इससे ज़्यादा फायदा कांग्रेस का होगा, न कि sachin pilot और ashok gehlot आपस में लड़े। sachin pilot ये बात को बखूबी जानते हैं और दरअसल इसी वजह से वो इस वक्त भाजपा के खिलाफ आग तो उगल रहे हैं, लेकिन वो कहीं से भी ashok gehlot को टारगेट नहीं कर रहे हैं। लेकिन इस मामले पर भारतीय जनता पार्टी का भी रुख स्पष्ट है। BJP भी लगातार साफ तौर पर एक बात कह रही है कि इस वक्त प्रदेश की राजनीति में कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से घिरती हुई नजर आ रही है और कांग्रेस पार्टी को ये बात पता है कि ये जो स्थिति बनी है या फिर जिस ढंग से हम लगातार ये देख रहे हैं कि मुद्दा कहीं ना कहीं गर्माता चला जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी उसको और ज़्यादा सुलगाने की कोशिश कर रही है ताकि कांग्रेस पार्टी में तोड़फोड़ की स्थिति पैदा हो और चुनावी फायदा उन्हें मिल जाए। भारतीय जनता पार्टी ने इस पर किस ढंग से पलटवार किया है और ashok gehlot को आड़े हाथों लिया है। ये भी कहा कि ashok gehlot जो ये दावा करते हैं कि राजस्थान में सबसे ज़्यादा घटनाएं रजिस्टर्ड की जाती है, सबसे ज़्यादा एफआईआर लिखी जाती है, इसलिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा संख्या में लोगों की रिपोर्ट का आंकड़ा जो है वो केंद्र सरकार पेश कर देती है। लेकिन इस पर गजेंद्र सिंह शेखावत का क्या कहना है, देखिए इस रिपोर्ट में।
कल रात को आपसे ज्यादा दूर नहीं है लाडनू, कांग्रेस पार्टी का जो कैंडिडेट है मुकेश भाकर, उसके कार्यकर्ता कांग्रेस पार्टी के जो कैंडिडेट का पोस्टर लगी हुई गाड़ी, स्टिकर लगी हुई गाड़ियां, एक कुमार की बच्ची 15 साल की, उसको उठा करके ले गए। तीन तीन दरिंदों ने दरिंदगी की। घर वाले ढूंढ रहे थे, मोहल्ले के बाहर गाड़ी से फेंक करके चले गए। अभी उसकी जांच चल रही है। जो है रात भर मुकदमा दर्ज नहीं किया, सुबह दबाव पड़ा तब मुकदमा दर्ज हुआ। गहलोत साहब कहते हैं कि हम जल्दी मुकदमे, ज्यादा मुकदमे दर्ज करते हैं, इसलिए राजस्थान में बलात्कार ज्यादा हुआ। जब राजस्थान में बलात्कार के केस बढ़ने लगे, गहलोत साहब को पत्रकारों ने पूछा, दिल्ली में घेरा, पूछा राजस्थान में बलात्कार ज्यादा क्यों हो रहे हैं साहब अब? तो उन्होंने कहा कि साहब राजस्थान में बलात्कार ज्यादा इसलिए होते हैं क्योंकि हम मुकदमे ज्यादा दर्ज करने लग गए। थानेदार साहब वो है, बिना कोई बलात्कार में मुकदमा दर्ज कर सकोगे क्या? फिर बलात्कार नहीं रुके। थोड़े दिन बाद में फिर पूछा, पत्रकारों ने घेरा कि भाई बलात्कार ज्यादा हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि ये तो देश के सब प्रदेशों में हो रहे हैं। तो उन्होंने पूछा कि भाई तुम्हारे यहां ज्यादा क्यों हो रहे हैं? तो गहलोत साहब ने कहा कि ये रिश्तेदार ज्यादा बलात्कार करने लगे हैं राजस्थान। और ये सब मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं। इस राजस्थान में हमारे तो
तो आपने देखा दर्शकों, जिस मामले को लेकर के हम लगातार ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार इस पर अंतिम फैसला क्या होगा, अंतिम रुख क्या होगा, जनता इस पर अपना क्या जो है निर्णय लेगी, क्या 25 तारीख को कांग्रेस पार्टी के हित में मामला जाएगा या फिर भारतीय जनता पार्टी उस परंपरागत राजनीति का हिस्सा बनते हुए सत्ता का यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं जो हिस्सा बन जाएगी और मुख्यमंत्री के तौर पर एक बड़ा बदलाव हो जाएगा। इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। जुड़े रहें बड़ी खबरों के लिए next9news के साथ।